मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू ज़रा हिम्मत तो कर। ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू ज़रा कोशिश तो कर। आंधियां सदा चलती नहीं, मुश्किलें सदा रहती नहीं, मिलेंगी तुझे तेरी मंजिलें, तू ज़रा कोशिश तो कर। Hi, this is Rhythm Srivastava, MBBS first year student of GSVM Medical College Kanpur. तो जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था पिछले वीडियो में कि हम लोग अगले वीडियो में NEET के लिए टेस्ट स्ट्रैटेजी के बारे में डिस्कस करेंगे, तो मैं आपसे अपनी स्ट्रैटेजी शेयर करने जा रहा हूँ कि मैंने क्या किया था। मैंने देखिए मेरी प्रिपरेशन मैंने क्या कर लिया था कि आ, मैं लगभग मतलब विद इन टू मंथ्स पहले पेपर के मैंने अपना फुल सिलेबस कंप्लीट कर लिया था अच्छे से, और रिवीजन भी मेरा मार्च तक ख़त्म हो गया था। मेरा फिफ्थ में को एग्ज़ाम था, मार्च तक मेरा रिवीजन ख़त्म हो गया था। तो मेरे को अप्रैल में सिर्फ मेरे को मेरा ये प्लान था कि लूप होल्स पे वर्क करना है, जहाँ हम फंस रहे हैं, जहाँ गलती हम लगातार कर रहे हैं पूरे साल भर की। जैसे क्या करते थे हम, एक दिन जैसे आज का दिन डिसाइड कर लिए, आज का दिन मेरा दिन रहेगा कि आज के दिन हम पूरे साल भर में जितनी क्या नाम फिजिक्स के पेपर में गलती करें हैं, मतलब फिजिक्स में जितने पेपर हमने दिए जो जो गलतियाँ करें, अब देखते वो चीज़ें हमें आती है कि नहीं आती है। पहला मोटिव रहता था गलतियों को इरेडिकेट करना है, चीज़ें सीखनी, चीज़ों से चीज़ें सीखनी है, गलतियों से अपनी चीज़ें सीखनी है। दूसरा मेरा मोटिव ये रहता था कि टेस्ट कैसे देना है। टेस्ट एक सर्कमस्टेंसेस क्रिएट करने पड़ते हैं टेस्ट देने के लिए। अब जैसा देखिए जुलाई में पेपर होगा, मोस्ट प्रॉब्ली काफ़ी गर्म रहेगा मौसम, काफ़ी इस टाइम काफ़ी वैसे चेंज हो रहा है वेदर, मगर स्टिल मैं मान के चलता हूँ काफ़ी गर्म रहेगा। और फिर क्या होता है कि कुछ बच्चे मैंने देखे हैं कि गर्मी की वजह से पेपर में अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाते यार, क्योंकि वो जो रूम रहता है ना एग्जाम को, बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है यार, बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है कि अच्छा करना अच्छा करना अच्छा करने का इतना ज़्यादा प्रेशर रहता है ना यार, अपने ऊपर हम लोग ऐसे खुद ही से प्रेशर बनाए रहते हैं। और प्लस उसके बाद फिर गर्मी और ये सब फैक्टर्स अपने माइंड को एकदम रोक देते हैं, सोच एकदम सोच बंद हो जाती है। तो हम लोग को कैसे इसके ऊपर प्रैक्टिस करनी, मैं क्या करता था, मैं अप्रैल के मंथ में क्या करता था, मैं दो से पाँच डेली पेपर देता था, मोर प्रिसाइजली दो से पाँच नहीं, दो से चार पचास देता था। ओ एम आर मैंने ओ एम आर कॉपी खरीद ली थी, उसमें मैं डेली क्या नाम है, जैसे मैंने आज ये पेपर दिया तो मैंने ये पेपर लिखा, उसमें कितने मार्क्स मैंने स्कोर किए वो लिखे। मतलब मैं दो से चार पचास तक ही पेपर देता था, दस मिनट में मान के चलता था कि मेन पेपर में कुछ ना कुछ देखिए प्रॉब्लम होती है, वो आके बीच में साइन कराते हैं, बहुत चीज़ें होती है, तो दस मिनट हटा दो, बाकी ओ एम आर पूरी भर के ही जितना हो पाता था उतने ही मार्क्स को कैलकुलेट करता था। तो क्या रहता था कि मैंने दो से पाँच जब पेपर देता था तो मेरा क्या, मैं पंखा बंद करके पेपर देता था। पंखा बंद करके मतलब पसीना आया था, पसीना जितना अभी आ जाएगा ना यार सही रहेगा, आदत पड़ जाती है पसीने गर्मी में बैठने की अगर आदत पड़ जाएगी ना तो यार मेन पेपर में जब बैठोगे ना तो यार वो गर्मी पता नहीं चलेगी। जैसे मेरा मतलब 2018 का NEET 2018 का एक्सपीरियंस था कि यार गर्मी की वजह से मेरा माइंड बहुत ज़्यादा स्टक हुआ था, बहुत ज़्यादा, बहुत परेशान हुए थे और मतलब जैसे ना कैपेसिटी ख़त्म हो गई थी, थिंकिंग कैपेसिटी मेरी। तो मैंने वो मैं नहीं चाहता था कि कोई भी गलतियाँ मैं NEET 2019 में रिपीट करूँ। तो मैंने क्या किया कि मैंने मैं पूरे अप्रैल मंथ, पहली बात मैंने डेली पेपर्स लगाए, और मैंने ये किया कि मैं पंखा बंद करके पेपर देता था। गर्मी बहुत लगती थी, शुरू में पसीना आता था, बहुत मुश्किल हो रहा था, मगर within five to ten days आदत पड़ गई थी। तो it became normal for me कि दो से पाँच मेरे को पेपर देना है पंखा बंद करके। तो ये मेरे लिए एक चैलेंजिंग सिचुएशन रहती थी और वो मेरे को एग्जाम टाइम की चैलेंज देता था। साथ में अलार्म लगा के, टाइमर लगा के दो चार पचास पे बजता था। जैसे ही चार पचास पे बजा मैं ओ एम आर अपने खुद से ही सबमिट कर लेता। तो ये नहीं कि मैं उसके बाद फिल करता रहूँ, नहीं, जो मैं कर पाया वो मैं कर पाया, ये मेरा रहता था। अब क्या होता है कि बच्चे क्या करते हैं, टेस्ट तो बहुत बच्चे हैं, जैसे मैंने देखा है बहुत लोग ये टेस्ट स्ट्रैटेजी प्लान करते हैं कि डेली टेस्ट देते हैं, गलती कहाँ करते हैं। टेस्ट आपने दे दिया मगर आप उसके बाद एनालिसिस उसका अच्छा नहीं करते हो। मेरे पास बहुत ऐसे मैसेज आते हैं कि भैया मेरे टेस्ट में मार्क्स इंक्रीज नहीं हो रहे हैं, हम क्या करें, हम पढ़े बहुत अच्छे से, हमने बहुत साल भर मेहनत की है, मगर तब भी मेरे मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे, हम क्या करें। तो मैं उनको बस एक ही चीज़ कहता हूँ कि यार टेस्ट की एनालिसिस अच्छी, तीन घंटे का टेस्ट देते हो ना तो दो ढाई घंटे की उसमें एनालिसिस करनी है। एनालिसिस कैसे करनी है, क्या करनी है कि जैसे आप पेपर कर रहे होते हो तो पेपर में आप कुछ डाउट आते हैं, आपको कुछ क्वेश्चन बिल्कुल आते ही आते हैं, तो आप उसे गोला करते हो, ठीक है। कभी कभी वो क्वेश्चन क्या होते हैं, वन और दी इधर वे, दो ऑप्शन में डाउट आ रहा है, कभी आपके सही हो जाते हैं, कभी आपके गलत हो जाते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आप ऑप्शन की वजह से सही कर ले जाते हो, आपको सही में नहीं आती रहती है वो चीज़ें, मगर ऑप्शन की वजह से सही कर ले जाते हो। तो मैं ऐसे क्वेश्चनों को क्या मानता हूँ, मेरा गलत हुआ है। ऐसे क्वेश्चनों को क्या मानना है, हमारा ये गलत हुआ है, मेरे को आता नहीं था, वो तो ऑप्शन ऐसा सेट था इस वजह से हम कर पाए, या it's just matter of time कि मेरे को सही ऑप्शन बस लगा कि ये वाला मार देना चाहिए, दो ऑप्शन में डाउट आ रहा था, तो वो तो मेन पेपर मान लो दूसरे पे आ गया अपना मन, तो गलत हो गया क्वेश्चन। तो इसको टैकल कैसे करना है, जब पेपर देके खत्म करो ना, तो within ten to fifteen minutes में आप कैलकुलेट कर लोगे आप कितने मार्क्स ला रहे हो। अब उठाओ वो डाउट वाले क्वेश्चन, कि वो डाउट वाले क्वेश्चन में आप किस वजह से फंसे थे, क्यों फंसे थे, आपसे क्या गलतियां हुई थी उन क्वेश्चनों में, आखिर ऐसा उस क्वेश्चन में क्या था जो आपको नहीं पता था। जैसे आप कोई पर्टिकुलर लाइन एनसीईआरटी की लाइन में फंस गए, जैसे मैं एलन के पेपर्स भी देता था तो उसमें वो लोग वर्ड्स के साथ बहुत खेलते थे, करेक्ट लिखा है, इनकरेक्ट लिख दिया, which of the following statement is incorrect, तो आपने इनकरेक्ट को गोला कर लिया। अब इसके साथ वो खेलते क्या थे, which of the following is not incorrect, not incorrect मतलब क्या हुआ, करेक्ट। अब बच्चा क्या होगा, नॉट इनकरेक्ट पढ़ के वो ध्यान नहीं देगा नॉट को, इनकरेक्ट पढ़ के, और पहले ऑप्शन में वो दे रखे होंगे कि कौन कौन से इनकरेक्ट है, और आप उसी को मार के सोचोगे मेरा तो सही होने जा रहा है, और आपका क्या हो जाएगा, गलत। इसको हम लोग क्या कहते हैं, silly mistakes, we call it silly mistakes. मगर सिली मिस्टेक जैसा कुछ नहीं होता यार, मैंने भी की थी सिली मिस्टेक, सिली मिस्टेक, ऐसा कुछ नहीं है। सिली मिस्टेक एक बहाना है, हम लोग भागते हैं अपनी गलतियों से बचने का। अरे यार तुम ध्यान दिए होते तो सही करते ना, तुम्हें आती थी यार चीज़ें, तुम ज़बरदस्ती अपने मार्क्स कम कर लिए। तो क्या करना है हम लोग को, टेस्ट के बाद टेस्ट की एनालिसिस बहुत अच्छी करनी है। इट्स जस्ट लाइक कि हम लोग पहले टेस्ट देंगे बाद में हम लोग पढ़ेंगे। हम लोग क्या करते हैं, पहले पढ़ते हैं फिर टेस्ट देते हैं ना, नहीं यार, पहले हम लोग टेस्ट देंगे फिर हम लोग बाद में पढ़ेंगे। मतलब जैसे टेस्ट में मेरे को कोई, कोई पर्टिकुलर लाइन में मेरी गलती हुई तो हम तुरंत एनसीईआरटी खोलेंगे, तुरंत वो लाइन ढूंढेंगे वो लाइन कहाँ पे है, अच्छा अच्छा इस लाइन में ये ये था, ये चीज़ था, ओ ये मेरे को याद नहीं आ रहा था, इस वजह से मेरा ये क्वेश्चन गलत हो गया। अच्छा तो मैं हमने लगे हाथ उस क्वेश्चन को वहीं पे निपटा लिया, अब हम वो मिस्टेक दोबारा रिपीट नहीं करेंगे कभी।
तो ऐसे अगर आप सोचिए 180 क्वेश्चन रहता है एक पेपर में, अगर आप 30 क्वेश्चन 30 क्वेश्चन पेपर लगा लिए तो 5400 क्वेश्चन आपने देख लिए। अब 5400 में आपने कम से कम 500 अपनी गलतियाँ सही कर ली, जो आप हर पेपर में कर रहे होते 10 से 12 मिस्टेक्स। डाउट तो आपको कहीं में आ रहा होगा, ठीक है, और आपने सही कर ली। अब सोचिए वही क्वेश्चन अगर उठ उठ के मेन पेपर में आ जाए तो आपको कैसा फील होगा? आपको लगेगा अरे यार मैं ये तो गलत कर देता अगर मैंने एनालिसिस ना किया होता, मगर अब मैं सही करूँगा। तो analysis plays a major role after test. अगर आप बायोमेट्रिक्स का भी टेस्ट दे रहे हो तो बस अपना मार्क्स दे के मत छोड़ो कि यार मेरी इतनी रैंक आ गई, ये आ गई, वो आ गई। तुम्हारी फर्स्ट रैंक भी आई है 360 में 350 भी लाए हो, तो जो दो क्वेश्चन गलत हुए उसमें देखो क्या तुमने क्या गलतियाँ की थी, कहाँ से गलत हुई, या कभी कभी तुमने डाउट वाले क्वेश्चन मारे हो तुम्हारे सही निकल गए हो, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो तुम्हें आता है, तुम्हें नहीं आता है। डाउट क्यों आता है किसी को किसी चीज़ में? मेरा सिंपल सा फंडा है यार, तभी क्यों डाउट आता है किसी को? क्यों आता है? क्योंकि तुमको पता नहीं है उस चीज़ के बारे में अच्छे से। पता हो तो डाउट ही नहीं आता। हो सकता है जिस क्वेश्चन में तुम्हें डाउट आ रहा हो हमें ना आए, हमें जिस क्वेश्चन में डाउट आ रहा हो तुम्हें ना आए। क्यों? क्योंकि तुमको वो टॉपिक आती है, हमको ये टॉपिक आती है। मगर टॉपिक टॉपिक जान के तुम लोग ऐसे एक दूसरे को तो नहीं मदद कर सकते ना, खुद को सब कुछ आना चाहिए ना यार। तो डाउट जो आता है उसका मेन रीज़न क्या होता है कि हम लोग कोई टॉपिक को अच्छे से जब नहीं पढ़े रहते तो वो यार डाउट में कन्वर्ट होती है और वो हमारे लिए ज़्यादा डेंजरस होती है। बोला जाता है ना अधूरा ज्ञान ज़्यादा हानिकारक होता है। ऐसा क्या होता है, आप नहीं अटेम्प्ट करते तो कितना पाते, जीरो पाते। अब आपने अटेम्प्ट कर दिया तो आप माइनस वन लेके आए। तो आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि डाउट जैसे जो आ रहा है ना, डाउट को कैसे ख़त्म करना है, टेस्ट एनालिसिस अच्छी करो। पेपर के बाद जितनी देर का पेपर उसका 70 से 80% टाइम उसके बाद फिर से देना है उसी पेपर में, for exhaustive deep analysis of test. Test की जितनी अच्छी एनालिसिस करोगे ना उतने ज़्यादा मार्क्स इंक्रीज होंगे। मैंने अपने पर्सनली ऐसे किया था, मेरे मार्क्स काफ़ी ज़्यादा आखिरी में डिस्टर्ब हुए थे, बहुत कुछ मेरे साथ हुआ था आखिरी में, मैं आपसे शेयर करूंगा एक वीडियो में। मेरे मार्क्स बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुए थे, एक टाइम I was broken कि मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, मगर मेरे अंदर बस एक ही उम्मीद थी कि यार कैसे नहीं होगा, मेहनत करें ना, हो के रहेगा, हम इतनी मेहनत करेंगे और, और मेहनत करेंगे, जो गलतियां हुई हैं हमसे उसको सुधार लेंगे, अभी भी टाइम है, अभी हारे नहीं हैं, अभी हारे नहीं हैं। मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ यार, जैसे ज़िंदगी में कुछ पाना होता है ना, वो समंदर में भी पत्थरों के पुल बना लेते हैं। तो मेरे पास ऐसे ही मैसेज आते हैं, भैया मेरे 400 ही मार्क्स आ रहे हैं, मेरे 485 मार्क्स आ रहे हैं, भैया मैं कैसे 600 तक पहुँचूँगा। यार पहुँचोगे, ये डेली एनालिसिस करते जाओ ना, करते जाओ करते जाओ। मेरे, मेरे साथ ये वर्क किया था, मेरे मार्क्स भी बहुत कम आ रहे थे, मेरे मार्क्स बहुत डिस्टर्ब हुए थे यार बीच में, मतलब 460 470 तक भी पहुँचे थे। मैं बहुत परेशान था कि होगा सिलेक्शन कि नहीं होगा, मगर हो गया। देखिए मैं आज आपके सामने बैठा हूँ कि नहीं बैठा हूँ। बस मेरे अंदर क्या था कि यार कैसे नहीं आएंगे मार्क्स, जो मैं ये गलतियाँ जो कर रहा हूँ, अगर मैं उस गलतियों को ख़त्म करता चलूँगा, जैसे मैं एक पेपर दे रहा हूँ तो 180 में से मैंने अगर 20 गलतियाँ करी जो मैं मेन पेपर में कर सकता तो वो मैंने आज ख़त्म कर ली कि नहीं कर ली, तो ऐसे 30 पेपर दूंगा तो छः हज़ार छः सौ गलतियाँ ख़त्म हुई कि नहीं ख़त्म हुई। मेरी 600 गलतियाँ ख़त्म हो गई। जो मेन पेपर में मान लो उसमें से 10 क्वेश्चन आते तो 10 क्वेश्चन मतलब 40 मार्क्स, जो कि मेरा फ्यूचर डिसाइड कर सकते हैं।
तो मैंने वो ख़त्म कर लिया सिर्फ, और मैंने बहुत कुछ सीख लिया इस पेपर देने से, क्योंकि जब मेन पेपर में बैठोगे यार तुम्हें डर ही नहीं लगेगा पेपर का यार। पहली बात तुमको ये गर्मी और ये सब, जैसे मैंने आपको बोला था ना कि गर्मी वर्मी, मेरी सीट भी ऐसी जगह पड़ी जहाँ पंखा नहीं चल रहा था, धूप आ रही थी, एकदम गर्म गर्म लग रहा था, मगर ट्रस्ट में मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, मेरे को एकदम चीज़ें सब नॉर्मल लग रही थी, क्योंकि मैं यूज टू हो गया था यार। मैं गर्मी में पंखा बंद करके मैं बैठा रहता था, तो मेरे को यूज टू हो गया था, मेरे को नहीं पता चला यार ये सब सारी चीज़ें। तो मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ, जो मैंने आपको टेस्ट स्ट्रैटेजी बताई है कि पेपर के बाद पेपर का एनालिसिस कैसे करना है, इसको जरूर फॉलो करो यार। कुछ करो चाहे ना करो, पढ़ लो जितना पढ़ लो, मगर यार आखिरी में तो तुमको टेस्ट ही देना है ना, तो टेस्ट एक बार दे लो बिना मतलब मेन पेपर में जाने से पहले ज़रूर कम से कम दस टेस्ट तो दे लेना यार, ताकि तुम अपना आकलन उससे मत करना, अपने आप को जज मत करना उससे। It's just for your analysis कि आप अभी क्या क्या गलतियां कर रहे हो उसको सुधारो, उसको पढ़ डालो लगे हाथ। एनसीईआरटी की बायो में कहीं, बायो की लाइन में कहीं मिस्टेक आ रही है, आपको कुछ प्रॉब्लम लग रही है, भूल रहे हो आप, तुरंत वही के वही वो लाइन देखो पेपर देने के बाद। जो जैसे ही पेपर दोगे उसके बाद तुरंत उसे करोगे तो उसके आसपास के पॉइंट्स भी पढ़ लो, हो सकता है इस बार ये पूछा है, दूसरी बात कुछ और पूछ ले। और हाँ, जब भी याद करो ना तो थोड़ा सा उसका फिगर बना के याद करो, क्योंकि देखो अकॉर्डिंग टू साइंस ऐसा माना जाता है कि जो फिगर ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन होता है ना यार, वो हम लोग को ज़्यादा अच्छे से याद रहता है रादर देन टेक्स्ट। तो यार कोई भी चीज़ याद करो तो उसको थोड़ा फिगर बना लो, कुछ निमोनिक्स निमोनिक्स बना लो, कुछ ऐसे बना लो जो तुम्हारे साथ काम आए, जो तुमको हेल्प करें, बस तुम्हारे लिए। तो मैं बस आखिरी में आपसे यही कहना चाहता हूँ, सपनों को पाने के लिए समझदार नहीं पागल बनना पड़ता है। तो बन जाओ यार पागल, कुछ मत सोचो NEET के अलावा इस टाइम, बस जुट जाओ अपने ऊपर मेहनत करने में, अपने आप को उस सीट के काबिल बनाने में लग जाओ। बस जिस दिन काबिल बन जाओगे ना उस दिन वो तुम्हें सीट मिल जाएगी। बस एकदम जुट जाओ। और मैं ये बताना चाहता हूँ जो मेरा नेक्स्ट वीडियो आ रहा है वो फिजिक्स के ऊपर रहेगा, उसमें क्या-क्या एक्स्ट्रा हाई यील्डिंग टॉपिक्स है, क्या-क्या चीज़ें हैं जो जो ज़रूर करके जाना चाहिए, जिसको छोड़े बिना आप नहीं जाओगे, कम से कम वो करके जाओ, ताकि आप एटलीस्ट 28 टू 30 क्वेश्चन सही करके आओ कम से कम। ये उन एस्पिरेंट्स के लिए जो बिल्कुल फिजिक्स में सफ़र कर रहे हैं। और मैं उसमें और भी चीज़ें डिस्कस करूंगा अबाउट फिजिक्स की कैसे हम लोग फिजिक्स को टैकल करें इन लास्ट टू मंथ्स में। और 2021 एस्पिरेंट्स, सॉरी यार आपके लिए वीडियो डिले हो रहा है, मगर मैं प्रॉमिस करता हूँ नेक्स्ट वीक तक आपके लिए वीडियो आ जाएगा। तब तक आप लोग प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिए। मैं सारे पॉइंट्स कवर करूँगा जो जो आपने मेरे को बोला है, मैं सारे पॉइंट्स कवर करूँगा और आपके लिए जल्दी वीडियो लाऊंगा। तो तब तक के लिए आप सब लोग पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो, अपने ड्रीम्स की तरफ बढ़ते रहो। एक दिन मंजिल मिलेगी, मिलेगी, मिलेगी। तो चलता हूँ। आप लोग हाँ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, भूलना मत। अच्छे से खूब शेयर करो, फैला दो आग की तरह, कोरोना की तरह ना फैलाओ, आग की तरह फैला दो मेरा वीडियो, ताकि हर एस्पिरेंट के पास पहुंच पाए ये वीडियो और उसको मदद हो पाए, वो अपने ड्रीम को अचीव कर पाए।
आपको अपनी मदद भी करनी है, अपने साथ जो आपके साथ वाले हैं उन, उनसे भी वीडियो शेयर करो। अगर आपको अच्छा लगे, आपको लगे प्रोडक्टिव है, हेल्पफुल है, तो प्लीज़ शेयर करो। खूब लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो। तब तक मैं चलता हूँ, अगला वीडियो आपके लिए तैयार करता हूँ। Bye bye, take care, all the best.